बिसमिल्लाराहमानि रहीम अस्सालाम अलेकू माय यूटियूब फैमली वेल्कम बैक टू माय यूटियूब चैनल तो कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे मैं हूँ मानूर रहान और आप देख रहे हैं मानूर's food corner यूटियूब चैनल तो आज मैं आप लोगों को बनाना सिखाऊंगी आलू गाजर तो चले स्टार्ट करते हैं इसके लिए जो हमें चीज़ें चाहिए वो है 2-3 डाइस्ट आलू हाफ के जी गाजरें तूटी स्पून नमक तूटी स्पून लाल मेर्श पाउडर हाफ टी स्पून हल्दी दो हरी मिर्चें हाफ कप ओईल तूटी स्पून लहसन अद्रग की पेस्ट हाफ कप दही एक टोमाटर की पेस्ट और ये एक गलास पाणी अब सबसे पहले फ्लेम अन करके मैंने प्रेशर कुकर में ओल एड़ कर दिया है अब मैं एड़ करेंगे लहसन अद्रग की पेस्ट और इसे मिक्स करेंगे और इसे अब हम टू तू त्री मिनिट के लिए कोक करेंगे अब मैं इसमें एड़ करेंगे टोमाटर पेस्ट और इसे फिर से mix करेंगे तो अब इसमें मैं add करी हूं सारे spices इसे mix करेंगे अब इसमें add करेंगे दही हम इसमें प्यास add नहीं करेंगे क्योंकि प्यास से गाजरे मीठी हो जाती है और अब इसमें मैं add करी हूं गाजरे और इसे सही तरह से mix करेंगे अब इसमें मैं आइट करी हूँ पानी तो यह आप देख सकते हैं मैंने पानी भी आइट कर दिया है अब इसे हम 2-3 मिनट्स के लिए प्रेशर में रख देंगे अगर आप मेरी रेसिपी ट्राय करेंगे तो आपके गाजरे मीठी नहीं बनेंगी तो यहां 2-3 मिनट्स हो चुके हैं मैं इसका प्रेशर उपन करी हूँ यह आप देख सकते हैं इसका जो पानी है वो कम्प्लीटली ड्राय हो चुका है तो अब इसमें हम एड करेंगे डाइस्ट आलू और फिर से इसे मिक्स करेंगे अब इसमें एड करेंगे हरी मिर्च और र यहां आलू गाजर बिल्कुल रडी है तो अब इसे हम कर लेंगे डिश आउट तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने से डिश आउट कर लिया है और हमारी बहुत ही इंस्टेंट और बहुत ही कुएक मज़ेदार रेसिपी आलू गाजर बिल्कुल रडी हो चुकी है तो जरूर फिट बैक दीजिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आये तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा तो अब दीजी मुझे इजाजत अपना ख्याल अरकेगा थैंक्स पर वाचिंग अला हाफिज